Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर एट। तो ध्यान दीजिएगा, a shopkeeper allows his customers ten percent off on the marked price of goods. तो एक shopkeeper जो है अलाउ करता है अपने कस्टमर्स को टेन परसेंट का डिस्काउंट मार्क्ड प्राइस पर, ठीक है, फिर भी and still gets a profit of twenty five percent. तो ये टेन परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद भी उसे जो है Profit हो रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट का। तब पूछा है कि what is the actual cost, तब एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा to him of an article, एक आर्टिकल के लिए उसका एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा। मतलब यहाँ पे कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है एक आर्टिकल का, ठीक है। यहाँ पर पूछा रहा है एक्चुअल कॉस्ट, मतलब कि एक्चुअली shopkeeper ने कितना पे किया था उस आर्टिकल के लिए। तो shopkeeper उतना ही पे करेगा जितना कि कॉस्ट प्राइस होगा। तो एक्चुअली सीपी पूछा हुआ है और उस आर्टिकल का सीपी पूछा हुआ है जिस, जिसका मार्क्ड प्राइस दे दिया है टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, मतलब कि एमपी दे दिया है टू हंड्रेड फिफ्टी। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हमें पहले एक डायग्राम बनाना पड़ेगा ताकि हम इजीली समझ पाएँ और आसानी से समझ पाएँ और सिंपल लगे। तो हमें यहाँ पर देखिए, पहले पहले हम बनाते हैं सीपी। सीपी का मतलब क्या होता है? वह प्राइस जो एक्चुअल कॉस्ट है shopkeeper का, जिस पे खरीदा है सामान, ठीक है। उसके बाद एमपी, एमपी जो बताता है वो बताता है कि प्रोडक्ट पे या गुड्स पर जो मार्क्ड प्राइस है वो कितना है। उसके बाद एसपी है, एसपी मतलब कि सेलिंग प्राइस, जितने पर मतलब कि कस्टमर को बेच दिया जाता है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कह रहा है कि ten percent off on the marked price, तो मार्क्ड प्राइस पर टेन परसेंट ऑफ है, मतलब एमपी से एसपी के बीच में आपको डिस्काउंट मिल रहा है, मतलब कि एमपी में से कितना घटाया जा रहा है, माइनस टेन परसेंट। तो टेन परसेंट का डिस्काउंट देने पर आपको मिल रहा है एसपी, ठीक है। तो यहाँ पे है आपका डिस्काउंट। और कह रहा है क्या, लेकिन यहाँ पे बोला कि and still gets a profit of twenty five percent. तो ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट का Profit है, Profit कैसे कैलकुलेट करते हैं, कब करते हैं, बताइए। तो Profit परसेंट जब कैलकुलेट करते हैं तो वो सीपी और एसपी में करते हैं, एकदम याद रखिए। मतलब कि Loss परसेंट और Profit परसेंट, या Loss और Profit की जब बात होगी तो समझ जाइए कि सीपी और एसपी में हो रहा है, और जब डिस्काउंट की बात होगी तो एमपी और एसपी में हो रहा है। एकदम ये बात कॉन्सेप्ट बना लीजिए। तो यहाँ पर सीपी और एसपी में रिलेशन है, मतलब कि यहाँ पर सीपी जो भी होगा वो निकालना आपको है यहाँ पर एक्चुअल कॉस्ट, लेकिन एसपी बोला है कि एसपी हमें निकालना पड़ेगा, ये भी एसपी नहीं पता हमें, ठीक है, लेकिन एमपी पता है। यहाँ पर बोला कि मार्क्ड एट टू फिफ्टी रुपीज़, ये हमें पता है कि एमपी जो है टू हंड्रेड रुपीज़ है। तो ये जो 250 रुपीज़ दे दिया है, इससे पहले हम निकालेंगे एसपी, इसका यूज़ करके, क्योंकि एसपी निकल जाएगा क्योंकि, अ, एमपी पता है और डिस्काउंट परसेंट पता है, तो एसपी निकालेंगे। एसपी निकालने के बाद हमें Profit परसेंट पता चल गया, मतलब सीपी और एसपी में जो Profit परसेंट है वो 25% है, मतलब ये चीज़ पता है, Profit परसेंट यहाँ पर जो है 25% हमें पता है। तो इसका यूज़ करके हम निकाल सकते हैं क्या, सीपी। ठीक है, तो समझिएगा ध्यान से, यहाँ पर पहले हमें निकालना होगा एसपी, तो एसपी यूज करेंगे हम, देखिए एमपी का और डिस्काउंट परसेंट का। तो गिवन that हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि given that discount percent, discount percent is equal to 10% and MP दिया हुआ है मार्क्ड प्राइस 250 रुपीज़। तो यहाँ से सो हम निकालेंगे एसपी। एसपी is equal to होता है, हम जानते हैं क्या, एमपी मल्टीप्लाइड बाई 100 में से माइनस करना पड़ता है डिस्काउंट परसेंट अपान 100, इतना होता है फॉर्मूला। तो एमपी कितना है 250 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा 100 माइनस डिस्काउंट कितना है 10%, 10 अपान 100, तो ये हो जाएगा 250 मल्टीप्लाइड बाई 100 माइनस 10 कितना हो जाएगा 90, 90 अपान 100। तो ये देखिए जीरो जीरो कैसे कट गया यहाँ पर, और ये जीरो जो है इसे कट गया। तो यहाँ पर 9 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो मिलेगा आपको 25 9 जो होता है 225। ठीक है, तो 225 रुपीज़ जो है ये क्या है आपका एसपी निकल गया, मतलब ये वाली वैल्यू निकल चुकी है, वो है आपका 225। तो बिल्कुल ही आप देख पा रहे हैं 225 रुपीज़ जो है 250 रुपीज़ से कम है, मतलब 10% कम है यहाँ पर। तो अब यहाँ पर एसपी जब निकल गया और Profit परसेंट पता है तो सीपी तो निकाल ही सकते हैं, एक्चुअल कॉस्ट है कि नहीं। तो now actual cost is equal to क्या होगा, सीपी is equal to क्या हो जाएगा, हमारा फॉर्मूला होता है सीपी बराबर होता है, जब एसपी पता हो तो एसपी इंटू क्या करते हैं 100 अपान 100 प्लस Profit परसेंट, जो फार्मूला है एकदम अच्छे से याद रखिए यहाँ पर। तो हम यहाँ पर ऐसे करके कैलकुलेट कर लेते हैं सीपी। तो एसपी कितना है यहाँ पर, एसपी हमारा है 225 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ हो जाएगा 100 अपान, देखिए 100 में कितना Profit परसेंट जोड़ेंगे यहाँ पर, तो Profit परसेंट है 25%, तो यहाँ पर ऐड कर लेंगे। खैर 25% यूज नहीं करते यहाँ पर, तो इतना हो गया। ये हो जाएगा 225 मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आपको 100 अपान, यहाँ हो जाएगा 125, ठीक है। तो 25 5 जो होता है 125 और यहाँ 25 4 जा 100 हो जाएगा, और ये 5 वन जा 5 और यहाँ हो जाएगा 5 4 जा 20 एंड 5 5 जा 25। और यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा वैल्यू आ जाएगा क्या, एक्चुअल कॉस्ट सीपी आ जाएगा। तो 4 5 जा 20 का 0 और 2 कैरी ओवर एंड 4 4 जा 16 एंड 2 18, 18 मीन्स 180 रुपीज़ जो है यही आपका क्या है, सीपी है। मतलब कि जो shopkeeper है वो 180 रुपीज़ में ख़रीदा है और बेच रहा है 225 रुपीज़ में। लेकिन जो कस्टमर आ रहे हैं उनको जो दिखा रहा है वो एक्चुअली दिखा रहा है इतना, एमपी दिखा रहा है 250 रुपये, बोल रहा है कि 250 रुपये का ये मिलेगा, लेकिन वो कह रहा है कि ठीक है 250 नहीं लेंगे तो हम 10% का डिस्काउंट दे दे रहे हैं आपको। तो 10% का डिस्काउंट देने के बाद उसे मिल रहा है 225 रुपये। तो 225 रुपये का भी बेच देगा तो उसको 25% का Profit मिल जाएगा, क्योंकि वो 180 रुपीज़ का खरीदा ही है। तो 180 रुपीज़ में ख़रीदा है तो 225 रुपीज़ में बेचेगा तो फ़ायदा तो होगा ही बिल्कुल। तो खैर shopkeepers ऐसे ही करते हैं। खैर यदि आपने, आप नए हैं मेरे चैनल पर और यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसे ही नई वीडियोज़ मिलते रहेंगे और आप मेरे साथ क्लास 12 तक रहेंगे यदि आप क्लास 8 में पढ़ते हैं तो। यदि आप सब्सक्राइब कर चुके होंगे तो एंजॉय करते हैं बिल्कुल आप, तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा। Thank you so much, bye.